आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो सवाल यहाँ पे कह रहा है state the difference between meiocyte and the gamete with respect to the chromosome number यानी कि chromosome number को दर्शाते हुए हमें डिफरेंस बताना है meiocyte के बीच में और gamete के बीच में। तो सबसे पहले बात कर लेता हूँ chromosome number क्या होता है। chromosome आपको पता है, chromosome होते हैं हमारी highly condensed form of DNA. हाँ जी, जो हमारी हाईली कंडेंस्ड फॉर्म होती है डीएनए की, उसको हम बोलते हैं chromosome, क्योंकि जो डीएनए होता है काफ़ी ज़्यादा लंबा होता है, तो उसको एक छोटे से सेल के अंदर लाने के लिए हम उसको हाईली कंडेंस कर देते हैं, जिसको हम chromosome बोलते हैं। तो जो chromosome होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, डायड की फॉर्म में, ये होता है हमारा chromosome. तो हमें बताना है chromosome number के देखते हुए कि meiocyte और gamete के बीच में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले अगर मैं बात कर रहा हूँ meiocyte के बारे में, तो जो meiocyte होते हैं वो ऐसे सेल्स होते हैं जो मियोसिस डिवीजन अकर करते हैं। हाँ जी, अब मियोसिस डिवीजन क्या होती है? मियोसिस डिवीजन होती है हमारी रिडक्शनल डिवीजन, यानी कि दिस डिवीजन के बाद हमारा जो chromosome number है वो हाफ हो जाता है। यानी कि अगर हमारा डिप्लॉयड सेल है वो रिडक्शनल डिवीजन कर रहा है तो उसके बाद वो हैप्लॉइड बन जाएगा। तो बता दो जो meiocyte होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारे डिप्लॉयड सेल्स होते हैं, यानी कि टू एन एस के अंदर जो हमारा chromosome का नंबर होता है वो पेयर्ड रहता है। ये डिप्लॉयड होते हैं, ये हमारे रिडक्शनल डिवीजन करते हैं। हाँ जी, इसलिए इनको बोला जाता है meiocyte, क्योंकि ये मियोसिस डिवीजन करते हैं। बात करूँ अगर gamete के बारे में, तो जो gamete होते हैं ये हमारी मियोसिस डिवीजन से ही बनते हैं लास्ट में, और इनका जो chromosome number होता है वो होता है हैप्लॉइड, यानी कि सिंगल सेट होता है इनके पास chromosome का। तो हमारे chromosome number के बेसिस पर ये तो हो गया डिफरेंस meiocyte और हमारे gamete के बीच में। एक स्ट्रक्चर हमारा डिप्लॉयड है तो दूसरा स्ट्रक्चर हमारा हैप्लॉइड है। अब बात कर लेता हूँ यहाँ पर दूसरे पार्ट के बारे में, कह रहा है why is a whiptail lizard referred to as an parthenogenetic, यानी कि जो हमारी डेजर्ट में रहने वाली whiptail लिजर्ड होती है उसको parthenogenetic क्यों बोला जाता है। तो बता देता हूँ जो हमारी parthenogenetic टर्म है आखिरकार उसका क्या मतलब होता है। तो parthenogenetic टर्म ये है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिसके अंदर जो हमारा फीमेल gamete है वो डायरेक्टली चेंज हो जा रहा है किसके अंदर, न्यू ऑर्गेनिज्म के अंदर। हाँ जी, उसके अंदर हमें फर्टिलाइजेशन देखने को नहीं मिल रही है और वो डायरेक्टली चेंज हो जा रहा है किसके अंदर, नए ऑर्गेनिज्म के अंदर। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को बोलता हूँ मैं parthenogenetic. तो बता दूँ आपको जो whiptail लिजर्ड होती है इसके अंदर जो उसका फीमेल का gamete होता है वो विदाउट फर्टिलाइजेशन, हाँ जी विदाउट फर्टिलाइजेशन वो एक नए ऑर्गेनिज्म यानी कि एक नए whiptail लिजर्ड में बदल जाता है। तो इसी फिनोमेना को देखते हुए हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं parthenogenetic. तो यहाँ हो जाता है हमारा question complete. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।